इनोसेंट, ब्यूटीफुल, हॉनेस्ट और टैलेंटेड अभिनेत्री। इनकी कहानी आप जानने से पहले एक बात शायद आपको सुनने आई होगी कि इनके पास लॉकडाउन के वक्त एक महीने भर का सामान खरीदने के लिए दो हज़ार रुपए तक नहीं थे, जबकि इन्होंने फ़िल्मों से करोड़ों रुपए कमाए। इनके पति एक सुपरस्टार, इनकी बेटियाँ भी सुपरस्टार लेवल की एक्ट्रेसेस। इनका इतना लंबा करियर कि जब इनकी उम्र पाँच साल थी तब से इनका करियर शुरू हो चुका था, तब से ये पैसे कमा रही थी। लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है, इनकी कहानी जब आप सुनोगे तो आपको तकलीफ हो जाएगी। लेकिन इन्होंने उस कहानी को जिया है। मुझे इस कहानी को बताने के लिए हिम्मत करनी पड़ी। सत्तर और अस्सी के दशक में इनके लाखों नहीं करोड़ों दीवाने हुआ करते थे। ये अभिनेत्री उम्र के पाँच साल से ही बेहतरीन एक्टिंग करती थी। इनकी नेचुरल एक्टिंग के बड़े से बड़े निर्माता निर्देशक दीवाने हुआ करते थे। लेकिन ये एक्टिंग अपने शौक से नहीं करती थी। इतनी सी कम उम्र में इनसे ज़बरदस्ती एक्टिंग करवाई जाती थी। वो ज़बरदस्ती से एक्टिंग करवाने वाला कोई और नहीं था, वो उनकी खुद की माँ थी। और बचपन से जवानी तक की सारी कमाई इनसे छीन ली गई और इन्हें पाई पाई के लिए मोहताज कर दिया गया। इन्होंने एक सुपरस्टार से शादी तो कर ली, लेकिन शादी से पहले ही एक बेटी को जन्म दे दिया। और शादी इसलिए नहीं की क्योंकि वो सुपरस्टार पहले से शादीशुदा था, तो पहली शादी से उनको तलाक नहीं मिला हुआ था। और दो बेटियों के पैदा होने के बाद उनके उसी सुपरस्टार पति ने उनकी ही बेस्ट फ्रेंड के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लिया और इनको छोड़ दिया। और आप यकीन नहीं करेंगे कि इनकी माँ और पति ने इनको छोड़ने के बाद इनकी जो दो बेटियाँ थी उन्होंने भी इनके साथ रहने से मना कर दिया और उन्होंने पैसों के लिए अपने सुपरस्टार पिता के साथ रहना पसंद किया। तो कौन थी ये अदाकारा जिसे हर रिश्ते ने ठुकराया और दर्द दिया और सैकड़ों फ़िल्मों में काम करके करोड़ों रुपए कमाने के बावजूद पाई पाई के लिए मोहताज हो गई। तो दोस्तों, आज हम ये जो कहानी डिस्कस कर रहे हैं ये बहुत ही सिंपल और टैलेंटेड अभिनेत्री sarika जी की है। sarika ने अपने समय के सभी दिग्गज अभिनेताओं के साथ काम किया था। अगणित सुपरहिट फ़िल्मों का ये हिस्सा रही। वही इनकी खूबसूरती और ग्लैमरस अंदाज के काफी चर्चे भी रहे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि इनकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। sarika का पूरा नाम sarika ठाकुर। इनका जन्म 5 दिसंबर 1960 दिल्ली में हुआ था। इनकी माँ का नाम कमल ठाकुर था और पिताजी का नाम दिनेश सावंत था। इनकी माँ को इंडस्ट्री के कई लोग सख्त और लालची महिला कह के पुकारते थे। इनके पिताजी की बात करें तो इनके पिताजी अपनी बच्ची और पत्नी को छोड़कर बहुत पहले ही चले गए थे और बाद में उन्होंने दूसरी शादी भी कर ली थी। उसके बाद sarika की माँ छोटी सी बच्ची को लेकर मुंबई आ गई और उन्हें फ़िल्मों में काम दिलाने की कोशिशें करने लगी। अब जहाँ sarika खूबसूरत, आकर्षित दिखती थी तो उन्हें फ़िल्मों में काम मिलना लाजमी था। तो पाँच साल की उम्र से ही sarika ने फ़िल्मों में एक्टिंग करना शुरू कर दिया। अब इनकी माँ को जानने वाले लोग ये बताते हैं कि इनकी माँ के ख्वाब बड़े थे और शौक नवाबी थे। वो खुद तो मेहनत नहीं करना चाहती थी तो उन्होंने अपनी मासूम सी बच्ची का इस्तेमाल करना सही समझा। उन्होंने इस चीज़ को भांप लिया था कि उस समय फ़िल्मों में छोटे बच्चों को आसानी से काम मिल जाता है, इसीलिए वो अपनी छोटी सी बच्ची को सजा धजा कर अलग-अलग स्टूडियोज़ में लेकर जाती थी। sarika को काम मिलते रहा और ऐसे चलते उनके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां आ गई, जिम्मेदारियों का बोझ आ गया। इतनी छोटी सी उम्र में उन्होंने कमर्शियल काम करना शुरू कर दिया। खैर 1967 में रिलीज हुई फिल्म हमराज में इनको एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट काम मिल गया। इस फिल्म में ये एक्ट्रेस विनी की बेटी बनी थी। इसके बाद में मझली दीदी फिल्म में ये मीना कुमारी की बेटी बनकर नजर आई। इसके बाद में sarika बालक, बेटी, आशीर्वाद और छोटी बहू जैसी कई फिल्मों में नजर आई और अपनी मासूमियत से उन्होंने दर्शकों की खूब तारीफें भी बटोरी। हालाँकि इन फिल्मों में काम करने के चक्कर में वो कभी स्कूल नहीं जा पाई, तो वो सेट पर जो टाइम मिलता उसी ब्रेक में वो कुछ सीख लिया करती थी। अब जब फिल्मों में ज़रूरत पड़ रही थी तो माँ ने घर पर ही एक ट्विटर रख दिया जो उन्हें इंग्लिश का नॉलेज करा सके, लेकिन उन्हें स्कूल नहीं जाने दिया। अब बेटी पैसे कमा रही थी और माँ उन पैसों का अपने तरीके से इस्तेमाल कर रही थी। उन्होंने मुंबई और दिल्ली में कई सारे प्रॉपर्टीज खरीद ली, कई सारे फ्लैट्स खरीद ली। सिर्फ मुंबई मुंबई की बात करें तो पांच अपार्टमेंट उन्होंने मुंबई में खरीदे थे। उनमें से कोई भी अपार्टमेंट उन्होंने sarika के नाम पर नहीं किया था, ना ही उनको नॉमिनी बनाया था। उनका कमाया हुआ सारा पैसा माँ अपने पास रख लिया करती थी। एक बार पैसा सीधा sarika के हाथ में मिला तो उन्होंने पंद्रह सौ रुपए की किताबें खरीद ली। उस दिन उनकी माँ ने उन्हें सख्त हिदायत दे दी थी कि अगर तुम आगे से ऐसा खर्चा करोगी तो याद रखना, पैसे सारे मेरे पास लाकर ही देना। इन्हीं अत्याचारों को तंग आकर sarika ने घर छोड़ दिया। तब कुछ दिनों तक वो कार में रही, कुछ दिनों तक बाद में जुहू स्थित पृथ्वी थिएटर में रही और बाद में और कुछ दिनों तक उन्होंने दोस्तों के पास पनाह ली। हालाँकि तब तक sarika ने लीड एक्ट्रेस के तौर पर फिल्में करना शुरू कर दिया था। फिर उन्होंने एक घर किराए पर ले लिया और उसमें वो शिफ्ट हो गई। फिर 1975 में उनकी एक फिल्म आई कागज की नाव, जो राज किरण के साथ थी। इनकी पहली फिल्म थी एज अ लीड हीरोइन और राज किरण की भी वो पहली ही फिल्म थी। और उसी साल उनकी एक फिल्म रिलीज हुई गीत गाता चल, जो सचिन पिलगांवकर के साथ थी। और इन दोनों की जोड़ी को दर्शकों ने बहुत प्यार दिया, बहुत पसंद किया। अब ये फिल्मी पर्दे की जोड़ी वास्तविक जीवन में भी आगे बढ़ी, करीब आई, लेकिन बहुत दूर तक नहीं जा सकी। तभी आगे चलकर इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान कपिल देव के साथ भी इनका नाम जुड़ा और इन दोनों की चर्चाएं शुरू हुई, लेकिन ये रिश्ता भी ज्यादा दिन नहीं चला। उसके बाद कत्ल और गृह प्रवेश फिल्मों ने इन्हें अच्छी खासी पहचान दिलाई और संजीव कुमार के साथ काम करके इन्होंने एक्टिंग की नई बारीकियां भी सीख ली। उसके बाद उन्होंने श्रीमान श्रीमती, सत्ते पे सत्ता, देवता, जानी दुश्मन और विधाता जैसी फिल्मों में उन्होंने काम किया। ये फिल्में सुपरहिट थी। अब तो sarika स्टार बन चुकी थी। तभी एक फिल्म बनी राज तिलक और इस फिल्म की शूटिंग के दौरान उनके साउथ के सुपरस्टार kamalhaasan के साथ मुलाकात हो गई। अब पहले से टूटी और तन्हाइयों में जीने वाली sarika सुपरस्टार kamalhaasan के करीब आ गई। अब यहाँ दोनों को एक दूसरे से प्यार हुआ था। फिर ये दोनों लिव इन रिलेशनशिप में भी रहने लगे और 1986 में उन्होंने अपनी पहली बेटी को जन्म दिया। उस बच्ची का नाम रखा गया shrutihaasan। अब तक इन दोनों ने शादी नहीं की थी क्योंकि kamalhaasan पहले से शादीशुदा थे और उनकी पहली पत्नी की तलाक की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई थी। अब श्रुति के जन्म के दो साल बाद इन्होंने 1988 में kamalhaasan के साथ शादी की। फिर 1991 में इनकी दूसरी बेटी अक्षरा का जन्म हुआ। इसके बाद sarika ने एक अभिनेत्री के तौर पर फिल्मों में काम करना कम कर दिया और उन्होंने अपना फोकस कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग पे कर दिया। फिर 2001 में आई हे राम फिल्म के लिए उन्होंने अपना कॉस्ट्यूम डिजाइन का जॉब कंप्लीट किया और उससे उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला। अब करीब 16 सालों तक इनका रिश्ता ठीक चला। तभी इन दोनों के बीच में sarika की ही बेस्ट फ्रेंड गौतमी की एंट्री हो गई। उनकी शादी टूट चुकी थी और वो अक्सर sarika के घर पर आकर रहती थी। अब sarika को जरा भी अंदाजा नहीं था कि इनकी सबसे अच्छी दोस्त, बेस्ट फ्रेंड और खुद के पति दोनों मिलकर उन्हें धोखा देने वाले हैं। आखिरकार sarika को जब इस नाजायज रिश्ते के बारे में पता चला, वो बुरी तरह से टूट गई और चेन्नई में एक अपार्टमेंट में रहते हुए फोर्थ फ्लोर से वो नीचे कूद गई। उन्हें काफ़ी जगह चोट आई, हड्डी टूट गई, उस वजह से वो तीन महीनों तक अस्पताल में ही रही। अब जैसे ही वो अस्पताल से वापस आई तो उन्होंने kamalhaasan से अलग होने का फैसला कर लिया और 2004 में इन दोनों का तलाक भी हो गया। अब तलाक के बाद 16 साल की shrutihaasan और 13 साल की अक्षरा ने मां के साथ जाने से इनकार कर दिया और कोर्ट में उन्होंने ये बयान दिया कि वो अपने पिता के साथ रहना चाहती है। यहाँ बेटियों ने भी पैसे वाले पिता का साथ चुना और फिर से एक बार sarika अकेली हो गई। इससे वो बुरी तरह से टूट गई, खामोश हो गई और वापस मुंबई आके रहने लगी। हालाँकि लंबे समय तक वो फिल्मों से दूर होने की वजह से उनके पास ज़्यादा बैंक बैलेंस नहीं बचा था। कुछ दिन उनके बेहद तंगी में गुजरे क्योंकि उन्होंने जो भी पैसा कमाया था वो अपनी बेटियों पर और घर में खर्च किए थे। खैर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, उन्होंने वापस फिल्मों की ओर रुख किया। अब सालों से फिल्मों से दूर रहने के बावजूद उन्होंने इंग्लिश फिल्म फरजानिया में बेहतरीन अदाकारी दिखाई और इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला। उसके बाद उन्होंने 2007 में भेजा फ्राई फिल्म की और मनोरमा सिक्स फीट अंडर की। फिर अगले साल एक फिल्म की उन्होंने ये मेरा इंडिया, फिर 2009 में कच्चा लींबू ये फिल्म की और 2010 में सोसाइटी जैसी फिल्मों में उन्होंने काम किया। उसके बाद में उन्होंने बड़ी फिल्मों में भी काम किया। 2012 में उनकी जब तक है जान ये फिल्म आई थी। फिर क्लब 60, पुरानी जीन्स और 2016 में उनकी बार बार देखो ये फिल्म आई। आखिरी बार 2022 में एक फिल्म आई थी ऊंचाइयां, सूरज बड़जात्या की ये फिल्म थी, उसमें इन्हें देखा गया था। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ उन्होंने स्क्रीन पे शेयर किया था और अनुपम खेर भी थे। अब जब sarika की जिंदगी पटरी पर लौट आई थी तो माँ तो माँ होती है। इन्होंने अपनी बेटियों से संपर्क किया और फिर दोबारा इनकी बेटियों के साथ इनकी तस्वीरें नजर आने लगी और बेटियां भी इनसे वक्त रहते मिलने आया करती है। जबकि श्रुति हसन और अक्षरा हसन दोनों भी अभिनेत्रियां बनी थी, पर माँ का लेवल वो कभी छू नहीं पाई। हालांकि दोनों बेटियों का भी लंबा स्ट्रगल रहा है, लेकिन माँ तो माँ होती है और उस माँ का यह स्टारडम नहीं छू सकती। हाल ही में उनके एक धक्कादायक इंटरव्यू ने सबको चौंका दिया था। लॉकडाउन के बाद उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि लॉकडाउन की वजह से उनके पास कोई काम नहीं था, उस वजह से उनके पास जो भी पैसे थे वो खत्म हो चुके थे और फिर से उन्हें आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ा था। यहाँ तक कि महीने का वो तीन हजार रुपये तक का भी अर्निंग नहीं कर सकती थी। जो दो हजार रुपये का उनका बजट था महीने का खर्चा, वो भी वो नहीं कर पा रही थी। अब सोचिए कि सौ से अधिक फिल्मों में काम करने वाली ये मशहूर अदाकारा, करोड़ों से ज्यादा पैसे रुपए कमाने वाली ये अभिनेत्री, जिनके पैसों को सबने लूटा और बुरे वक्त में इनको किसी ने साथ नहीं दिया। हालांकि इन्होंने हर बार खुद को संभाला और जीवन में आगे बढ़ती रही। अब हम और आप इनके आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए ढेर सारी शुभकामना ही दे सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं था Anu Raja. चलते चलते इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और भी सच्ची बायोग्राफीज को देखने के लिए चैनल को विजिट करो और सब्सक्राइब करो। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.